अमीरी की वेशभूषा में शारदा घर के दरवाजे के पास खड़ी थी और वहां खड़े खड़े गेट को बड़े उत्सुकता से देख रही थी। प्रसाद हॉल से आते हैं। वो शारदा को इस तरह गेट की तरफ देखते हुए उसके पास आकर पूछते हैं, क्या हुआ शारदा, ऐसे दरवाजे के पास खड़े होकर गेट को देख रही हो, क्या बात है? आपको नहीं पता, बहू चाइना ट्रिप से आज लौट के आ रही है ना, उसने कहा था मेरे लिए वो तोहफा लेकर आएगी, इसीलिए बार बार गेट की तरफ देख रही हूँ। अरे हाँ, मैं तो ये बात भूल ही गया था। आप तो सब भूल जाते हैं, याद क्या रहता है। तुम्हें तो नहीं भूला हूँ, इस बात से खुश रहो। और जब बहू ने वादा किया है वो आएगी, तो यहाँ आए बिना वो रहेगी नहीं। बार बार दरवाजे को देखकर तुम्हें क्या मिलेगा, वो दौड़ के आ जाएगी क्या? मेरी बात छोड़िए, आपने नाश्ता किया है? खाया हूँ, बेस्वाद चटनी और सांबर भी। फिर अभी तक घर पे क्यों है? जाइए ऑफिस और देखिए ताकि सभी लोग हमारी धोती पहने। हम अपने लिए धोती नहीं बनाते हैं, जाके बिक्री बढ़ाइए, जाइए। धोती की बिक्री बढ़ाने के लिए पहले दुकान का नाम बदलना पड़ेगा शारदा। शारदा स्कूल अच्छा लगता है क्या? जो करना है कीजिए, पर पहले घर से ऑफिस जाइए। शारदा प्रसाद जब चर्चा कर ही रहे थे, तभी रमेश ऑफिस के लिए तैयार होकर बाहर निकल आता है। अरे बेटा, आज तुम ऑफिस क्यों जा रहे हो? आज बहू चाइना ट्रिप के बाद घर लौट आ रही है ना, तुम भूल गए क्या? जैसे ही माँ शारदा ने कहा, तभी रमेश को याद आया कि उसकी पत्नी जो चाइना ट्रिप पे गई है वो आज लौट के आ रही है। माँ के याद दिलाने पे उसे ये बात याद आई। हाँ माँ, ऑफिस के चक्कर में ना anamika की लौटने के बाद मैं पूरी तरह से भूल ही गया था। मैं उसे जाके एयरपोर्ट से ले आता हूँ। ठीक है बेटा, जाओ। शारदा के कहने के बाद रमेश जाने के लिए निकल ही रहा था, तभी घर के गेट के पास आके एक टैक्सी रुकती है। ये देखकर सभी घर के अंदर से बाहर निकल आते हैं। मॉडर्न कपड़ों में बहुरानी टैक्सी से बाहर निकल आती है। anamika को देखकर सभी लोग बहुत खुश होते हैं। शारदा शर्माते हुए कहती है, ये क्या anamika, कैसे कपड़े हैं? चाइना जाके साड़ी ओड़ी उतार दी और ये कपड़े पहन आई। ऐसे वैसे कपड़े नहीं है सासू माँ, मॉडर्न कपड़े हैं, इससे अमीर दिखते हैं। हाय रे, पहले अंदर जाओ, कपड़े बदल के पहले साड़ी पहनो। पता है ना साड़ी में तुम कितनी अच्छी लगती हो। शारदा के कहने के बाद anamika कैटवॉक करते हुए घर के अंदर जाती है और सोफे पे बैठ जाती है। रमेश anamika के सामान लेकर घर के अंदर आता है। सास ससुर भी अंदर जाते हैं और सभी लोग सोफे पे बैठ जाते हैं। चाइना से लौटी बहुरानी खुशी खुशी अपने ट्रिप के बारे में बताने लगी। शारदा, प्रसाद, रमेश भी उसकी कही हुई बातें मन लगा के सुनने लगते हैं। anamika बताने लगती है जिस होटल में वो रुकी थी वहाँ क्या क्या खाना पीना खाया उसने और किस तरह से खर्च किए।
फिर थोड़ी देर बाद शारदा पूछती है,
Anamika, बाकी बातें हम रात में भी कर लेंगे। कई दिन हो गए तुम्हारे हाथ के पकवान खाए हुए। तुम जल्दी से चाइनीज चटनी और चाइनीज अचार बनाओ, हम भी जरा चख के देखते हैं।
उत्साह के साथ शारदा कहती है, पर उसकी बातें सुन के Anamika का मुंह लटक जाता है। शारदा कहने लगती है,
क्या हुआ बहू, मुंह क्यों लटक गया?
चाइनीज खाना बहुत अच्छा नहीं था माँ, मैं अपना खाना ही बनाऊंगी।
देखो बहू, कई दफे मैंने तुम्हारे पिताजी से कहा कि मुझे चाइनीज रेस्टोरेंट ले जाओ, पर नहीं ले गए। लेकिन तुम तो पका के खिला सकती हो, अब तुम खुद चाइना से लौट आई हो।
ठीक है सासू माँ, मैं कुछ चाइनीज पकवानों का नाम लेती हूँ, आप उनमें से पसंद करके बताइए कि आपको कौन सा खाना है। Spicy sesame noodles, stir fry vegetables, hot and sour chicken vegetable soup, Chinese fried rice, smoked cucumber and veg Manchurian. बताइए माँ, इनमें से कौन सा खाना है?
पता नहीं बहू, इनमें से एक भी नाम मैं बोल नहीं पाऊंगी। तुम सिर्फ चाइनीज करी और चाइनीज अचार यही बना दो।
ठीक है सासू माँ। ऐसा कहा ताकि शारदा सुन सके। उसके बाद वो मनी मन कहने लगी, अभी अभी मैं आई हूँ और मुझे किचन में धकेल दे रही है और इन्हें अब चाइनीज पकवान चाहिए, चाइनीज सब्जी और चाइनीज चटनी। ऐसे पकाऊंगी ना सासू माँ, देख लीजिए आप, जिंदगी में कभी आप मुझे खाना पकाने को नहीं कहेंगी। ऐसा कहकर Anamika किचन में चली जाती है। शारदा, चाइना से बहू वापस आ गई है, मैं ऑफिस जाता हूँ।
ठीक है माँ, मैं भी ऑफिस निकलता हूँ। अजी, अरे ओ रमेश, बहू चाइना से लौट के आई है, वो किचन में चाइनीज करी और चटनी पका रही है। खाना खा के ही जाओ, नहीं तो दोपहर में फिर खाना खाने आना पड़ेगा।
ठीक है शारदा, मैं बेडरूम में आराम कर रहा हूँ, खाना बन जाए तो बुलाओ। ऐसा कहकर प्रसाद अपने बेडरूम में चले जाते हैं।
माँ, मैं अपने कमरे में जाके बैठता हूँ और वहीं पे ऑफिस का थोड़ा मोड़ा काम कर लेता हूँ। खाना पक जाए तो मुझे बुला लेना।
कहकर रमेश अपने कमरे में चला जाता है और लैपटॉप खोल के काम करने लगता है। दो घंटे बाद Anamika जो पकवान सीख कर आई थी वो पकवान बनाती है और उसे लाके डाइनिंग टेबल पे रख देती है। शारदा बाप बेटे दोनों को आवाज लगाती है। शारदा, प्रसाद, रमेश तीनों आके डाइनिंग टेबल पे बैठते हैं।
बहू क्या पकवान बनाई है?
ऐसा कह के डाइनिंग टेबल के ऊपर रखे हुए पकवान से वो ढक्कन हटा के देखने लगती है। एक में चावल, एक में चाइनीज सब्जी और अगले में चाइनीज चटनी रखा हुआ था। सासुमा रमेश और प्रसाद को पड़ोस देती है। जब वो चटनी देखती है तो मुंह में पानी आ जाता है और चावल के साथ सान के वो खाने लगती है। उसे मुंह के अंदर कुछ अटपटा सा लगता है। जैसे निकालती है तो देखती है कॉकरोच। रमेश दूसरे पकवान से ढक्कन हटाता है, उसमें कॉकरोचेस भरे पड़े थे, वो सारे टेबल पे बिखर जाते हैं।
ये देखकर शारदा, प्रसाद और रमेश तीनों अलग अलग दिशा में भागना शुरू कर देते हैं। ये देखकर Anamika मुस्कुराती है। थोड़ी देर बाद Anamika किचन से बाहर निकल आती है और उसने जो चिकन बनाया था उसका लेग पीस बैठ के खाने लगती है। फिर से अगर सासू माँ ने कुछ कहा ना तो वो फिर से ऐसे ही डर जाएगी। ये तरकीब अच्छा रहा, अब वो आइंदा मुझसे कुछ नहीं करने को कहेगी। ऐसा कहकर वो खुशी खुशी मजे से चिकन खाने लगी। एक बेहतरीन बहू के रूप में Anamika घर का कामकाज करके, खाना पका के फिर निजी जासूस के रूप में काम करना शुरू करती है। सामाजिक सेवाएं करती है, कई मामलों को चतुराई और बुद्धिमत्ता से सुलझाकर अच्छा नाम और प्रसिद्धि भी उसे मिलती है। उस दिन भी वो अपने जासूसी कार्यालय में आती है, अपनी कुर्सी पर बैठकर गंभीरता से एक केस फाइल का अध्ययन करने लगती है। ठीक उसी वक्त उसकी सहायक के रूप में काम कर रही मंगा उसके ऑफिस में आती है। Good morning madam. Good morning छोड़ो, पहले ये बताओ तुम्हें ऑफिस कब आना है और तुम कब आई और मुझे कब आना चाहिए और मैं कब आई? आप तो जानती हैं कि बहू के कितने कर्तव्य होते हैं। मैं भी किसी के घर की बहू हूँ मंगा, तुम जो घर पे काम करती हो मैं भी वही काम करती हूँ, लेकिन फिर भी मैं समय पे ऑफिस आ जाती हूँ। यहाँ आके करूँ भी क्या मैडम, मक्खी मच्छर उड़ाने होते हैं या फिर पुराने फाइल्स के ऊपर से धूल हटाने होते हैं, है कि नहीं? करना होता है मंगा, मक्खी मच्छर को उड़ाने होते हैं, फाइल के ऊपर से धूल हटाने होते हैं। Anamika ऐसा कही रही थी, तभी वहां पे एक बुजुर्ग महिला आती है। बताइए माँ जी, किस काम से यहाँ आई है? सुना है कुछ खो जाता है तो तुम ढूंढ के लाती हो। हाँ, पर आपसे किसने कहा? मैं शारदा को जानती हूँ। कहा परेशान मत हो, ये जगह पे जाओ, यहाँ दो बेकार की महिलाएं हैं, जो भी खो गया है वो दोनों ढूंढ के देगी। आपकी शारदा को ना हमसे बहुत लगाव है, इसीलिए वो हमेशा हमारे बारे में ही सोचती है। वैसे आपने नहीं बताया कि आप यहाँ पे क्यों आई हैं? अरे बेटा, मेरा कुछ खो गया है, वही ढूंढने आई थी। क्या खोया आपने? क्या कीमत थी उसकी? मेरे कान बाली की ठेपी, चांदी के थे, कम से कम सौ रुपए होंगे। उनकी बातें सुन के Anamika और मंगा समझ नहीं पा रही थी उन्हें हंसना चाहिए या रोना चाहिए। बिना कुछ कहे उस बुजुर्ग महिला को वो घूरने लगी। वैसे भी तुम लोग कुछ कर नहीं रहे हो, आओ मेरे साथ और ढूंढो, मैं तुम्हें एक कप चाय, बिस्किट और पानी पिलाऊंगी। उस बुजुर्ग महिला की बातें सुन के Anamika और मंगा समझ नहीं पा रही थी कि वो क्या कहेंगी। वो दोनों ही कंफ्यूज्ड थी। ठीक उसी वक्त शारदा मंदिर में प्रार्थना कर रही होती है। पंडित जी उसे कपूर का आरती देते हैं। वो आरती से आशीर्वाद लेती है। फिर वो एक नारियल भी देते हैं।
पंडित जी, देवी के गहनों का लगभग कितनी कीमत हो सकती है?
क्यों मैडम, देवी के गहनों के बारे में क्यों पूछ रही हैं?
इन गहनों में देवी माँ बहुत ही खूबसूरत लग रही है। मैं बहुत खुश हूँ, इसीलिए मैं जानना चाह रही थी।
ऐसा कहकर शारदा वहां से चली जाती है। फिर जाके मंदिर के प्रांगण में बैठ जाती है। शारदा और पंडित जी एक सच्चाई नहीं जानते थे कि मंदिर के अंदर ही एक चोर घुस के बैठा हुआ है। वो कोई और नहीं, गांव के सरपंच जी थे। जैसे ही पंडित जी वहां से हटते हैं, चोर सारे गहने चोरी करके भाग जाता है। पंडित जी जब लौट के आते हैं तो समझ जाते हैं कि यहाँ पे चोरी हो गई है। पंडित जी जोर जोर से चिल्लाने लगते हैं कि देवी माँ के गहने चोरी हो गए हैं। सभी को इकट्ठा कर लेते हैं। ये जानने के बाद प्रधान जी शारदा को बुलाते हैं और उसे अपराधी के तौर पर गुनहगार ठहरा देते हैं।
क्या माँ, देवी के आभूषण कहाँ रखे हैं? मेरा विश्वास कीजिए, मैं चोर नहीं हूँ। मैं पड़ोस के गांव में रहती हूँ। अगर आप चाहे तो किसी से भी पूछ लीजिए, सब मुझे पहचानते हैं। अच्छा, तो तुम्हारे गांव में इतने मशहूर चोर रहते हैं। पंडित जी कह रहे थे कि तुम गहनों के बारे में पूछ रही थी। अगर मैंने गहनों के बारे में पूछा, इसका मतलब ये नहीं मैंने चोरी की है। मुझे एक घंटे का मोहलत दीजिए, मेरी बहू डिटेक्टिव है, वो असल चोर को जरूर ढूंढ लाएगी और आप सभी के सामने उसे लाके खड़ा कर देगी। विश्वास कीजिए मुझ पर।
शारदा के कहे मुताबिक प्रधान जी ने Anamika को फोन लगाया और पूरी कहानी खुल के बताई। तुरंत Anamika अपनी असिस्टेंट मंगा को साथ लेकर वहां पहुंच जाती है। जाकर देखती है कि शारदा को चोर बनाकर सभी के सामने खड़ा कर रखा है। पंचायत जी से बातचीत करने के बाद वो मंदिर की तरफ रवाना हो जाती है। वहां उसे किसी तरह का कोई सुराग नहीं मिलता। फिर वो असल मंदिर में प्रवेश करती है। देवी की मूर्ति के आसपास जाकर निरीक्षण करने लगती है। वहां उसे तीन चार चीजें गिरी हुई मिलती है। उन चीजों को साथ लेकर वो पंचायत जी के पास लौट के आती है।
क्या डिटेक्टिव बहुरानी, चोर मिला?
मुझे पता चल गया है कि चोर कौन है। अगर आप अनुमति दे तो मैं दिखा सकती हूँ। सभी लोग यहीं पे रहेंगे, यहाँ से कोई भी इंसान कहीं नहीं हिलेगा।
मैं कह रहा हूँ ना, सब यहीं रहेंगे। चोर कौन है पहले तुम मुझे बताओ, तब तक कोई नहीं हिलेगा।
मैं दिखाऊंगी। सभी लोगों को यहाँ आना होगा और अपना अपना हाथ दिखाना होगा। Anamika के ऐसे कहने पर गांव वाले सब एक दूसरे का चेहरा देखने लगते हैं। वो ये नहीं समझ पा रहे थे कि उनका हाथ दिखाने पर चोर कैसे पकड़ा जाएगा। पर Anamika के कहने पर सभी लोग जाके अपना हाथ दिखाने लगे, पर Anamika को असल चोर नहीं मिलता।
अरे डिटेक्टिव बहुरानी, अब तो भरोसा हो गया कि इस गांव का कोई भी चोरी नहीं की है, तुम्हारी सासू माँ ही चोर है।
इतना जल्दी फैसला ना लीजिए प्रधान जी, कानून की नजरों में सभी समान है।
हाँ,
फिर आप अपना हाथ दिखाइए।
मैं इस गांव का प्रधान हूँ, लोगों का सही गलत का फैसला मैं लेता हूँ। मुझे हाथ दिखाने को कहकर तुम मेरा इस तरह से अपमान कर रही हो।
चाहे आप कितने बड़े प्रधान ही क्यों ना हो, पर याद रखिएगा आप एक इंसान हैं। आप पहले अपना हाथ दिखाइए, या फिर मान लीजिए कि चोरी आपने ही की है।
क्या बात कर रही हो, मैं चोर हूँ? अपनी सास को चोरी के इल्जाम से निकालने के लिए तुम मुझे चोर कह रही हो? हाँ,
जब आप चोर नहीं हैं तो आपको अपना हाथ दिखाने में क्या दिक्कत है? गांव वाले आप लोग कुछ कहिए। Anamika के कहने पर सरपंच जी को हाथ दिखाने के लिए गांव वाले सब मिलके हल्ला करने लगते हैं। अब जब कोई चारा ही नहीं रहा तो सरपंच जी ने अपना हाथ दिखाया। उनके एक हाथ में बस चार उंगलियां थी। देखिए गांव वालों, प्रधान जी ही चोर है, इनकी बस चार ही उंगलियां हैं और उनकी उंगलियों में एक भी अंगूठी नहीं है। क्यों? क्योंकि वो अंगूठियां मेरे पास है। जब वो देवी के गहने चोरी करने गए थे, उनके हाथ से अंगूठी गिर गया होगा, पर उन्होंने गौर नहीं किया, क्योंकि उनका पूरा ध्यान देवी के आभूषणों पर था, इसीलिए उन्होंने अपनी उंगलियों की अंगूठियों पर ध्यान केंद्रित नहीं कर पाए, जो कि फिसल के कहीं गिर गया। Anamika ने जब स्पष्ट रूप से कहा तो प्रधान जी ने भी अपनी गलती को स्वीकार कर लिया। उसने अपनी सासू माँ शारदा को निर्दोष साबित करके अपने साथ वो घर लेकर आई। जासूस बहू होने की वजह से आज शारदा बहुत खुश हुई और तब से बहू जासूस है इस बात से वो बहुत गर्वित महसूस करने लगी। ये स्टोरी पसंद आई तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.